राम राम जी, मैं doctor Pradeep Mathur, Sanjeevani naturopathy and Ayurveda centre Gohana Sonipat Haryana परिवार की तरफ से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं और अभिनंदन करता हूं। सबसे पहले हम पांच बार ओम शब्द की ध्वनि करेंगे, तो आप जिस भी स्थिति में आराम पूर्वक बैठ सकते हैं, बैठिएगा। हाथों की इस प्रकार से ज्ञान मुद्रा बनाएंगे। कमर मेरुदंड सीधा, आंखें बंद और नाक से खूब गहरा और लंबा श्वास लेकर शब्दों के साथ साथ ओम शब्द की ध्वनि करेंगे। आरंभ कीजिएगा। हथेलियों को आपस में रब कर लीजिएगा और इनके मध्य वाले भाग को आँखों को लगाएंगे, पामिंग करेंगे। और सबसे पहले हम जानेंगे योग के बारे में।
ऋषि पतंजलि ने कहा है, योगस्य चित्तवृत्ति निरोध, अर्थात चित्त जो हमेशा चिंतन करता रहता है, उसकी जितनी भी वृत्तियां हैं, मीन्स वो राग और द्वेष, जय और पराजय, लाभ और हानि, उन सब द्वंद्वों में फंसता चला जाता है। उन सब द्वंद्वों में सदा एक सा बना रहना ही योग है। यानी चित्त की ये जितनी भी वृत्तियां हैं उनमें सदा एक सा बना रहना ही योग है। उसी प्रकार से गीता में श्री कृष्ण भगवान ने कहा है, योगाः कर्मसु कौशलम, अर्थात किसी भी प्रकार की कार्यों में कुशलताएं अर्जित करते रहना ही योग है। उसी प्रकार से कहा है समत्वम योग उच्यते, अर्थात वही सुख और दुख, लाभ और हानि, जय और पराजय, यश और अपयश, इनमें सदा एक सा बना रहना ही योग है। और योग की हमें सहज और सरल प्राप्ति हो सके तो इसके लिए ऋषि पतंजलि ने इसे आठ अंगों में विभाजित किया हुआ है, जिन्हें हम अष्टांग योग के नाम से जानते हैं। वह अष्टांग योग क्या है, वो आठ अंग कौन-कौन से हैं? उसमें पहला अंग है यम, दूसरा अंग है नियम, तीसरा अंग है आसन, चौथा अंग है प्राणायाम, पांचवा अंग है प्रत्याहार, तो छठा अंग है धारणा, तो सातवां अंग है ध्यान, जिसे आप मेडिटेशन के नाम से जानते हैं, और आठवां अंग है समाधि। यम को फिर से पांच भागों में विभाजित किया हुआ है। वो पांच भाग कौन-कौन से हैं? पहला है अहिंसा, दूसरा है सत्य, तो तीसरा है अस्तेय, तो चौथा है ब्रह्मचर्य और पांचवा है अपरिग्रह। उसी प्रकार से जो दूसरा अंग है नियम, तो नियम को पांच भागों में फिर से विभाजित किया हुआ है। शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय।
और ईश्वर प्रणिधान, और उसके बाद जो यम और नियमों का पालन करता है तो उसके बाद तीसरा अंग आता है आसन। और आसनों के लिए ऋषि पतंजलि ने कहा है स्थिर सुखमासनम, यानी स्थिरता सुखपूर्वक आप जिस भी स्थिति में बैठ सकते हैं, जिस भी स्थिति में आप रह सकते हैं, लेकिन सुखपूर्वक लंबे समय के लिए, उसे ही हम आसन कहते हैं। स्थिर सुखमासनम अर्थात स्थिरता और सुखपूर्वक लंबे समय के लिए आप जिस भी स्थिति में बैठ सकते हैं, रह सकते हैं, वही आसन है। शरीर को तोड़ना, मरोड़ना या फिर नट की तरह विभिन्न पोस्चर्स को बना लेना आसन नहीं होते। और इन योगिक आसनों को करते वक्त आपको हमेशा कुछ सावधानियों को ध्यान में रखना चाहिए। उसमें आपको पहली सावधानी क्या बरतनी है कि आसन हमेशा आपको दरी पर, कंबल पर, मैट पर, चटाई पर ही बैठकर करना चाहिए। कभी भी सीधा पृथ्वी तल के संपर्क में रहकर सीधा घास पर बैठकर योगिक क्रियाओं का अभ्यास नहीं करना चाहिए। क्यों? क्योंकि इन योगिक आसनों को से हमें शरीर में एनर्जी लेवल इंक्रीज होता है और वो एनर्जी आपका सीधा पृथ्वी तल के संपर्क में रहने पर पृथ्वी में समाहित नहीं हो जाए, तो हमें इस प्रकार का दरी या कंबल का सहारा लेना चाहिए जिससे एनर्जी आपके शरीर में ही रह सके, शरीर से बाहर नहीं जा सके। दूसरी बात, इन योगिक आसनों को हमेशा खाली पेट ही करना चाहिए। खाना खाने के तुरंत बाद या करने के तुरंत बाद आपको खाना नहीं खाना चाहिए। खाली पेट आसन सुविधापूर्वक होते हैं, आसन होने लगते हैं, तो खाना खाने के तुरंत बाद भी हमें आसनों का अभ्यास नहीं करना चाहिए। तीसरी बात, इन योगिक क्रियाओं को करने से पूर्व में और करने के बाद में आपको साथ ही साथ ही मूत्र या मल परित्याग अवश्य कर लेना चाहिए, यानी अपना यूरिनरी ब्लैडर और रेक्टम खाली जरूर करना चाहिए। करने से पहले इसलिए करना चाहिए कि आपका जो शरीर का टॉक्सिन्स है वो यूरिनरी ब्लैडर और रेक्टम की तरफ हो जाता है। करने के बाद वो फुल फिलअप हो जाते हैं और जैसे ही हम मूत्र त्याग करेंगे या मल परित्याग करेंगे तो हमारे शरीर का सारा टॉक्सिन शरीर से बाहर निकल आएगा। और चौथी बात जो आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है कि आसन करते वक्त आपको प्राणायाम को उसमें नहीं जोड़ना है, तो प्राणायाम करते वक्त आपको आसनों को उसमें नहीं जोड़ना है। यानी जब आप आसन करें तो प्राणायाम का अभ्यास नहीं करें और प्राणायाम करें तो उस वक्त आसनों का अभ्यास नहीं करें। आसन तीसरा अंग है, प्राणायाम उसके बाद चौथा अंग है। यानी आसनों में शरीर के जिस अंग पे आसन का प्रभाव पड़ रहा है, सारा मन वहाँ एकाग्र रखकर ही आसनों का अभ्यास करना चाहिए। श्वास का लेना, श्वास का रोकना, श्वास का छोड़ना, जिसे हम श्वास के लेने को पूरक बोलते हैं, रोकने को कुंभक बोलते हैं और बाहर निकालने को रेचक बोलते हैं। और आपको पूरक, कुंभक, रेचक जिसका ratio proportion one is to four is to two होना चाहिए, वो हमें प्राणायाम में करना है। यानी श्वास प्रश्वास का ऑपरेशन हमें प्राणायाम में सीखना है और उसके बाद उसका अभ्यास करना है, न कि आसनों में करना है। आसनों में तो हमें शरीर के जिस अंग पर इसका प्रभाव पड़ रहा होता है, सारा मन वहाँ एकाग्र रखकर ही आसनों का अभ्यास किया जाता है। अगली बात, महिलाओं को जिनको मेंस्ट्रुअल साइकिल चल रहा हो, एक्सेसिव ब्लीडिंग हो रही हो, पेनफुल हो रहा हो, या ऐसे व्यक्ति जिन्होंने किसी भी एब्डोमिनल ऑर्गन्स को लेकर ऑपरेट कराए हुए नाइन मंथ्स भी नहीं हुए हैं, या जिनको अम्बिलिकल हर्निया है, जिनको इग्वाइनल हर्निया है, तो उन्हें पेट के बल लेटकर किए जाने वाले आसनों का अभ्यास नहीं करना चाहिए। और अंतिम बात ये ध्यान रखना है कि आसनों को करने के अंत में आपको शव आसन का अभ्यास ज़रूर से करना चाहिए। सारे योगिक आसन एक तरफ है तो शव आसन का अभ्यास एक तरफ है, और आपको सारे आसनों का लाभ मिल सके तो आपको सारे आसनों को करने के अंत में शव आसन का अभ्यास ज़रूर से करना चाहिए। आसनों का अभ्यास का आपका क्रम रहना चाहिए बैठकर, उसके बाद आपको करना चाहिए पीठ के बल लेटकर, फिर उसके बाद आपको करना चाहिए पेट के बल लेटकर, फिर आपको करना चाहिए घुटनों के बल किए जाने वाले आसनों को, और उसके बाद आपको करना चाहिए खड़े होकर किए जाने वाले आसनों का अभ्यास। हाँ, कुछ यौगिक आसन है जो सिर के बल भी किए जाते हैं, जिन्हें शीर्षासन कहते हैं, तो वो आपको किसी अच्छे गुरु की देखरेख में या किसी योग प्रशिक्षक के रूप में आपकी अवस्था, आपकी क्षमता के अनुसार ही आपको सिर के बल किए जाने वाले आसनों का अभ्यास करना चाहिए। नहीं तो आप बैठकर पीठ के बल, पेट के बल, घुटनों के बल और खड़े होकर ही यौगिक आसनों का अभ्यास करें और इन सारे आसनों को करने के अंत में शव आसन का अभ्यास ज़रूर करें।
अब हम करेंगे बैठकर किए जाने वाले आसनों का अभ्यास। आगे की चर्चा अब हम कल करेंगे। तब तक आपसे आज्ञा चाहते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद, राम राम।